चेहाद मेट गிरा रहारा कसरी स्थापित गरने तैला कसरी निरंतरता दिने रहा बत्रता इका कसरी सुधार गरने रहा ऐले से Pirina ऐन कानून को इसब बने हैं यो बनाई हो अर्थमंत्री जनार्दन सर्मा को अर्थतंत्र को बागदोर समाले पसी साउन अठारमा पत्रकार हरुलाई उनले वने का थिये विकास को गतिले अब तीब्रता लिने सा ब्यापार घाटा घटने सा आर्थिक सुचा करू सकरात्म कुदै जाने सान तरट ठीक बिपरित आर्थिक सुचा करू नकरात्म कुदै गया का सान यती समकी कोरुणा महामारी उतकर्षमा रएर आर्थिक चेत्र थप्प उन्दा को अवस्ता बंदा दयनी अवस्तामा निपाल को अर्थतंत्र यती बेला पुगे कोछा। गठबंदन सरकारले विकास को गतिलाई ती ब्रता दिने वनेरा बजेट प्रतिस्तापन बिदेख मारपत गोशना गरे पनी त्यसको कारोनें पक्षा बनी निक्केई कमजोर सा। चालू आर्थिक बर्च दिजार अठट्तर उनासी सुरूब हैको चार महीना मा विकास को गति महामारी को समःबंदा पनी कमजोर देख्विये कोछा। आर्थिक बर्षा शुरू भायको पईलो चार महिना विती सक्ता पुजी गत खर्च पांच प्रतिसत को आरारी मा मात्रे पुए को सा। मालेखा नियंत्रक कारेलाई को तथ्यां का अनुशार मंग्सिर पांच गत्ते समा सरकाले पुजी गत खर्च बिन्योजित मद्दे 21 अर्व 22 करोण मात्री अर्थात जम्मा 4.9 प्रतिसत मात्री गरे को सा। यो बर्षा पुजी गत खर्च अगिलो बर्षा को भामारी को समाय बंदा पनी कम भायको हो। आमरो पारदर्शिता चाहिना, सुसासन चाहिना, प्रस्टाचार चाहिना, अनि लगानी आउनुपर्णी जती बिदेशी लगानी आउना सके को चाहिना, स्वदेशी लगानी हुना सके को चाहिना, सरकारी खर्च, कुजी गत खर्च हुना सके को चाहिना, जन सकती ठुलो नियुति पाऊने संदर्म, दली एक कोटा, आपनू मांचे, खलती को मांचे, गुट को मांचे भनेर नियुति गरीन छा, तेही कारणे अर्थतंत्र पनी ओरालू लायेक। कमजोर हुदे गायेक। अहिले विदेशी मुद्रा संचीति मां तिब्र दबाब परेको देखिन छा, कोरोना पचे आर्थिक गतिपिदी ब्रिद्धी हुदा, आयद बढ़ेको स, तरत्यसको दाजोमा निर्यात नगण्य मात्रामा बढ़ेको स, विदेशी परेटक नाया हु कर्च बढ़ाऊना सकते हिना, यसको समाधान ततकाल खोजना जरूरी देखिन छा, यो समाचार का लागी दिपेश की मिरे काट बंडो